कैसे हो दोस्तों आप सब? जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा और मैं आज उसी बारे में बात करने वाला हूँ। जी हाँ, कैसे मैं सिर्फ तीन हज़ार रुपये में अपने गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा हूँ, सिर्फ तीन हज़ार रुपये में। तो आपको बताता हूँ कैसे मैं अपने तीन हज़ार रुपये में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा हूँ। तो उससे पहले मैं आपको बता दूँ, जो भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं उन्हें पता होगा एस एस सी ने अपना दो हज़ार बाईस का कैलेंडर रिलीज़ कर दिया है। अब उसमें उसने सारी वैकेंसी बता दी हैं, क्योंकि सी जी एल के फॉर्म तो दिसंबर में ही आउट हो जाएंगे और बाकी जितने भी फॉर्म हैं वो दो हज़ार बीस में सब आउट हो जाएंगे और सबके पेपर होंगे, सबके रिक्रूटमेंट होगी। तो अब जो नए बच्चे हैं, अब वो सोच रहे होंगे हम बिगनर हैं, हम कैसे तैयारी करें। तो ये वीडियो बिगनर्स के लिए भी है और जो एक दो बार नहीं रह पाए किसी का, उनको सही से गाइडेंस नहीं मिल पा रहा कि कोचिंग कहाँ से लें, ऑनलाइन लें या ऑफलाइन लें। तो पहले तो मैं ये डाउट क्लियर कर दूं कि भाई ऑफलाइन कोचिंग मेरी नज़र में तो वेस्ट ऑफ मनी और वेस्ट ऑफ टाइम है, क्योंकि वही चीज़ आपको ऑनलाइन में कम पैसों में मिलेगी और ऑफलाइन में वही वही चीज़ के आपके वो पच्चीस से तीस हज़ार रुपये मांगेगा। और ऑफलाइन में आपका आना जाना, एक घंटा आने का, एक घंटा जाने का, और जब शुरू के पाँच दस दिन तो यही होता है, पर जब फिर दोस्त बनने लगते हैं तो दो घंटे दोस्तों के फ्लैट पे बैठ रहे हैं, कभी कहीं बैठ रहे हैं। तो मेरे हिसाब से तो भाई अगर आप सीरियस एस्पिरेंट हो तो ऑनलाइन क्लास ही लो। और जो ये बोलते हैं कि मुझे ऑनलाइन में समझ नहीं आता, भाई आप उस वीडियो को एक बार देखो, दो बार देखो, तीन बार देखो, कब तक समझ नहीं आएगी आपको वो चीज़। तो मैं शुरू करता हूँ कि मैं तीन हज़ार में कैसे तैयारी कर रहा हूँ किसी भी गवर्नमेंट जॉब की। वैसे मैं आपको बता दूँ, मैं S S C C P O का एस्पिरेंट हूँ, मैं सी पी ओ की तैयारी कर रहा हूँ, पर आप तीन हज़ार में किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर सकते हैं। तो अगर आपने Rakeshyadav सर का नाम सुना हो, उनका एक ऐप है करियर will नाम का। उस ऐप पर हज़ार से पंद्रह सौ में Rakeshyadav सर की क्लास मिलती है। Rakeshyadav सर से मैथ में मेरे को तो उनसे अच्छा कोई लगता नहीं है, मैंने बहुत सारे टीचरों से ट्राई किया है, पेड कोर्स भी लिए हैं बहुतों के, पर लास्ट में मैं Rakeshyadav सर पे आकर स्टिक हो गया हूँ। अगर आप पहले ही Rakeshyadav सर पे चले जाएंगे तो आपका टाइम और पैसा बच जाएगा। और उन्हीं के करियर will batch पे गोपाल वर्मा सर हैं, अगर आप लोगों को पता हो। गोपाल वर्मा सर से बढ़िया इंग्लिश भी मुझे नहीं लगता, अगर आपको किसी और से समझ आता हो तो बात अलग है, पर मेरे हिसाब से तो गोपाल वर्मा सर का बैच भी आपको हज़ार से पंद्रह सौ में मिल जाएगा और Rakeshyadav सर का बैच भी आपको हज़ार से पंद्रह सौ में मिल जाएगा। तो टोटल आपका ढाई से तीन हज़ार में ये आपको दोनों चीज़ मिल जाएंगी। और किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने में मैथ और इंग्लिश सबसे मेन रोल प्ले करते हैं। अगर आपका इन दोनों पे कमांड हो गया ना, तो आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब को उसके कट ऑफ को आसानी से क्लियर कर सकते हो।
अब रही जीके की बात, तो जीके के लिए भाई आप एसएससी लेवल में आप सिर्फ एक लूसेंट की जीके की बुक आती है, आप कुछ मत करो, बस उस लूसेंट की जीके की बुक को जितनी बार हो सके ना उतनी बार पढ़ो। आप दस बुक को दस बार पढ़ने से अच्छा है एक बुक को दस बार पढ़ो, और वो एक बुक है लूसेंट की जीके। लूसेंट जीके लाओ और उस बुक को दस बीस बार, जितनी बार भी आप मैक्सिमम बार पढ़ सकते हो उतनी बार पढ़ो। और रीजनिंग की मुझे लगता नहीं है खास कि किसी को ज़रूरत होती है क्लासेस की। अगर आपको किसी भी टॉपिक में डाउट आता है तो आप उस सिंपल उस टॉपिक का नाम यूट्यूब पे लिखिए और उसकी आधे घंटे या चालीस मिनट की वीडियो देखिए, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। रीजनिंग में बस आप एक प्रीवियस ईयर की बुक लाइए और रोज़ एक से दो घंटा उस के क्वेश्चन को सॉल्व करते रहिए, और कुछ नहीं करना आपको रीजनिंग में। रीजनिंग में सबके अगर पच्चीस नंबर का रीजनिंग आ रहा है तो सबके बाईस तेईस नंबर बड़ी ही आराम से आते हैं, और पचास में से चालीस पैंतालीस सब ही ले आते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग में कोई कंपटीशन होता ही नहीं है। जो मेन कंपटीशन आता है वो आता है इंग्लिश और मैथ में। अगर इन दोनों पे आपकी कमांड अच्छी है ना, आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब को क्लियर कर सकते हैं। और जीके में तो मोस्टली बच्चों के नंबर वैसे ही नहीं आते, क्योंकि एसएससी पता नहीं यार कहाँ से कहाँ से जीके पूछ रही है। मैंने जो टॉपरों के भी वो देखे हैं मार्क्स, सबके मैथ्स में अड़तालीस, रीजनिंग में अड़तालीस, इंग्लिश में पचास, जीके में उनके पंद्रह बीस। यार रीजनिंग एक बहुत ही वास्ट एरिया है, रीजनिंग रीजनिंग नहीं जीके, सॉरी जीके एक बहुत ही वास्ट एरिया है। जीके कवर करना बहुत मुश्किल है। बस आप लूसेंट जीके को जितनी बार हो सके उतनी बार पढ़िए और अपने करंट अफेयर्स पे पकड़ बना के रखिए। करंट अफेयर्स डेली की वीडियो बनाइए। मैं बता दूं, मैं करंट अफेयर बनाता हूँ यूट्यूब पे, क्रैक एग्ज़ाम नाम का यूट्यूब चैनल है, मैं उससे अपने करंट अफेयर्स बनाता हूँ। दस पंद्रह मिनट की वीडियो होती है डेली, उसको बनाइए, लिखिए, अपने नोट्स बनाइए। और वो जो एक घंटे डेढ़ घंटे के करंट अफेयर्स बनाते हैं यार, उन पर टाइम वेस्ट मत करो। डेढ़ घंटे करंट अफेयर्स में बहुत ज़्यादा अपना टाइम स्पेंड करने वाली बात हो जाती है। आप पंद्रह से बीस मिनट वाली देखिए कोई भी करंट अफेयर्स की वीडियो, उनके नोट्स बना लीजिए। और छः महीने या क्वार्टर की कोई बुक ले आइए, उसको थ्रू आउट रीड करते रहिए जब भी आपके पास फ्री टाइम है। तो यार इस तरीके से मैं तीन हज़ार में गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा हूँ। और मैंने अभी एम टी एस का पेपर दिया था, एम टी एस में मेरे पचपन नंबर आए हैं, जो उसमें जो आंसर की आती है उसमें पचपन नंबर आए हैं मेरे। अब उसमें देखो बाकी और मेरे बारह क्वेश्चन गलत भी हैं। अब देखो जो टोटल मार्क्स कितने आते हैं, और अब दो हज़ार बाईस के लिए मैं तैयारी कर रहा हूँ। मैं सी पी ओ का एस्पिरेंट हूँ। और अगर मैं अपने टाइम टेबल की बात करूँ तो मैं दिन में मेरे टेन आवर्स का तो स्टडी का वो रहता है। मैं दस घंटे पढ़ता हूँ दिन में, और नौ घंटे एक्स्ट्रा एक्टिविटी के लिए और पाँच घंटे की नींद, तो टोटल मिला के चौबीस घंटे का मैं अपना ऐसे यूटिलाइज़ करता हूँ। अगर किसी को टाइम टेबल से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो मुझे बता देना। अगर ज़्यादा लोगों के डाउट आएंगे तो उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनानी पड़ेगी, वरना ये वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगी। तो भाइयों यही था इस वीडियो में। अगर अब भी कोई डाउट आपका रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में बेझिझक पूछ लेना। Thank you भाइयों।